जय माता दी। कैसे हैं आप सब? आप सभी को सरस्वती माता के प्राकट्य दिवस की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। या कुंदेंदु तुषार हार धवला, या शुभ्र वस्त्रावता, या वीणावर दंड मंडित करा, या श्वेत पद्मासना, या ब्रह्माच्युत शंकर प्रभृतिर्भी देव सदा वंदिता, सा मां पातु सरस्वती भगवती निःशेष जाड्यापहा। हे शुक्ल वर्ण वाली, संपूर्ण चराचर जगत में व्याप्त आदि शक्ति परम ब्रह्म परम उत्कर्ष को कर, धारण करने वाली, सभी भयों से भयदान देने वाली, अज्ञान के अंधकार को मिटाने वाली, हाथों में वीणा पुस्तक और स्फटिक की माला धारण करने वाली, पद्मासन पर विराजमान बुद्धि प्रदान करने वाली, सर्वोच्च ऐश्वर्य से अलंकृत भगवती शारदे, मैं आपकी वंदना करता हूँ। बोलिए सरस्वती मैया की जय। दोस्तों, हर साल माघ माह के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि की तरह इस बार भी बच्चे और मम्मियाँ सभी का मच अवेटेड, सभी कलाकारों का मच अवेटेड Saraswati Puja आ गया है और भारत में इस दिन से बसंत ऋतु की शुरुआत मानी जाती है। अबूझ मुहूर्त होता है और कोई भी कार्य आप बिना किसी से पूछे आप आराम से कर सकते हैं। कोई भी मांगलिक कार्य आज के दिन किया जा सकता है और 2023 में तो चार योगों का अद्भुत संयोग आया है। बसंत पंचमी पर देवी सरस्वती की पूजा अवश्य करनी चाहिए। आज के युग में एक तो इंसान की जब वाणी कटु हो गई है, ऐसे में तो कटु वाणी से मुक्ति मिलती है। और साथ-साथ जो लोग भी स्टूडेंट्स हैं, रिसर्च करते हैं, कलाकार हैं, इन सभी को सफलता मिलती है। असाध्य से असाध्य कार्य दूर होते हैं। राहु, राहु की महादशा हो किसी को तो वो दूर होते हैं। इस दिन माता सरस्वती का प्राकट्य दिवस होता है। कहा जाता है कि ब्रह्मा जी ने अपने कमंडल से जल छिड़क कर एक चतुर्भुजी सुंदर स्त्री को प्रकट किया था। जब पूरे पृथ्वी पर सब कुछ था मगर वाणी नहीं थी, आवाज़ नहीं थी, साउंड नहीं था, तो ये सुंदर माता ने प्रकट होकर के, कैसी थी ये माता जिनके हाथों में वीणा थी, वर मुद्रा थी, पुस्तक थी, माला थी और इनकी वीणा के मधुर नाद से ही संसार के समस्त जीवों को वाणी प्राप्त हुई थी। तब ब्रह्मा जी ने उस देवी को वाणी की देवी सरस्वती कहा। सरस्वती ही बागेश्वरी है, शारदा है, वीणावादिनी है, वाग देवी है, विद्या बुद्धि की प्रदाता है और विष्णु धर्मोत्तर पुराण में वाग देवी को आभूषणों से युक्त चतुर्भुजी कहा गया है। स्कंद पुराण में सरस्वती को जटा जूट युक्त अर्ध चंद्र मस्तक पर धारण किए कमल आसन पर सुशोभित नील ग्रीवा वाली त्रिनेत्री कहा गया है।
माता सरस्वती ने ही अपने चातुर्य से देवों को राक्षस राज कुंभकर्ण से बचाया था और संगीत की देवी सरस्वती का जन्म उत्सव इसीलिए वसंत पंचमी पर बड़े जोर शोर से मनाया जाता है। और आज के दिन हर घर घर में पूजा की जाती है, साथ ही साथ पांडाल भी लगाए जाते हैं, भव्य पूजा का आयोजन किया जाता है। सरस्वती माता बहुत ही कोमल और सरल स्वभाव वाली मानी जाती हैं। इनकी पवित्रता का प्रतिनिधित्व करने वाले शुद्ध सफेद वस्त्र इनको धारण कराए जाते हैं और एक सुंदर महिला के रूप में इन्हें हर जगह दर्शाया जाता है। माता ज्ञान और सत्य के प्रतीक श्वेत हंस पर विराजमान है और एक हाथ में वीणा को पकड़े हुए है जिसमें सारी रचनात्मकता बहती है। एक हाथ में पुस्तक है तो एक हाथ में माला है, पानी का कमंडल है और ये हाथों में पुस्तक हमारे वेदों के दर्शन को दर्शाती है। स्वान पक्षी इनके पैरों के पास होता है जो दूध और पानी के मिश्रण से सिर्फ दूध पीता है, इतना पवित्र पक्षी होता है। इस दिन माता सरस्वती के साथ साथ kamdev और रति की भी पूजा करने में प्रे-, करने से प्रेम में सफलता मिलती है, सच्चा प्यार मिलता है, दाम्पत्य जीवन में प्रेम बढ़ता है, दाम्पत्य जीवन लंबा होता है, सुखमय होता है। तो कुछ लोगों के लिए आज विशेष रूप से हमने kamdev वशीकरण पूजा रखी हुई है, तो जिन लोगों ने भी करवा रहे हैं, जो लोग भी, वो सभी अपने अपने नियमों का पालन अवश्य कर लें जो बताया गया है। और ध्यान रखें, बसंत पंचमी पर ही भगवान शिव और माता पार्वती का कहा जाता है विवाह के पहले तिलक उत्सव हुआ था। इस दिन ही, आ, शादी विवाह की सामग्री जैसे शादी का जोड़ा, गहने, ये सामान खरीदना बहुत ही शुभ माना जाता है। इससे सौभाग्य में वृद्धि होती है। आज के दिन जो लोग भी पति पत्नी संबंधी विवाद हैं, जिनके जीवन में स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां हैं, इनको आज के दिन दुर्गा सप्तशती में वर्णित अर्गला स्तोत्र और कीलक स्तोत्र का पाठ अवश्य करना चाहिए। इसके बाद सफ़ेद वस्त्रों का दान करना चाहिए। इस साल 26 जनवरी बताने की ज़रूरत ही नहीं, गुरुवार के दिन आई है बसंत पंचमी। येलो येलो का मौसम है और थर्सडे का दिन अपने आप में अद्भुत संयोग है। ये दिन पूजा के लिए सभी मुहूर्त बहुत ही शुभ है और दुर्लभ चार शुभ योग भी बन रहे हैं, शिव योग, सिद्ध योग, सर्वार्थ सिद्धि योग और रवि योग भी बन रहे हैं। आइए लास्ट वीडियो में भी बताया, हथेलियों के दर्शन करें, स्नान करके सुंदर पीले वस्त्र धारण करें। जो लड़कियां हैं वो पीली चूड़ियां आज के दिन पहन सकते हैं। विवाहित स्त्रियां भी पीली चूड़ियां धारण करें। पीले ही वस्त्र, पीले ही आभूषण, ये बहुत शुभ माने जाते हैं। पीले फूलों से श्रृंगार करें। पीली आर्टिफिशियल ज्वेलरी भी आज के दिन पहन सकते हैं।
और आज के दिन अपने घर के मुख्य द्वार को भी पीले पुष्पों से सजाना चाहिए। और सबसे पहले जो लोग भी पूजन करना चाहते हैं, घर की उत्तर दिशा का चयन करें। माता शारदा की मूर्ति हो, फोटो हो, जो भी आप स्थापित करना चाहते हैं वो ले सकते हैं। लकड़ी की चौकी, टेबल किसी पर भी स्थापित कर सकते हैं। और पीला कपड़ा उस पर बिछाने के लिए लीजिए। पीली साड़ी हुई, पीली चुनरी, इनसे भी श्रृंगार कर सकते हैं। पीले फूलों की माला माँ के श्रृंगार के लिए, पीला ही गुलाल, रोली, चंदन, अक्षत, दुर्वा, गंगा जल, एक कलश, सुपारी। जो लोग कलश स्थापना करना चाहते हैं वो एक कलश ले लीजिए और उस पर रखने के लिए आप एक नारियल ले सकते हैं, सुपारी, पान के पत्ते, अगरबत्ती, आम के पत्ते, गाय का घी, सभी आपको वह भोग के लिए पीली सामग्री, पीले चावल आदि, बेर है, शकरकंद है, इन चीज़ों को आप आज के दिन बेसन के लड्डू, मीठी बूंदी के लड्डू, ये चीज़ें आप तैयारियां कर सकते हैं। और इसके बाद जो लोग के पास फ़ोटो आदि नहीं है तो बसंत पंचमी के दिन आप माता की तस्वीर है, मूर्ति है, प्रतिमा, ये घर ला सकते हैं। घर के ईशान कोण में उत्तर north east corner of the house में इनकी स्थापना करनी चाहिए। इससे बच्चों पर सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। आपको आज मैं एक बात बता दूं कि जिन घरों में बच्चे पढ़ाई लिखाई में थोड़े कमज़ोर होते हैं वहाँ पर देवी सरस्वती की मूर्ति एक तो रखना ही चाहिए और उत्तर दिशा में रखना चाहिए। अगर चाहते हैं कि कोई भी कंपटीशन आदि में या करियर में सफलता मिले घर के बच्चों को, घर के जो स्टूडेंट्स हैं उनको, तो स्टडी टेबल भी इस तरह से रखनी चाहिए कि आगे की आगे उसके आगे काफ़ी मात्रा में जगह खाली हो और आप जहाँ बैठें उसके पीछे दीवार हो, आपका मुख पूरब या उत्तर दिशा की ओर रहे। इस तरह से पढ़ाई करने से या कार्य करने से सफलता मिलती है। आज के दिन विशेष रूप से माता सरस्वती का स्नान करा के अभिषेक कराना चाहिए। विशेष रूप से पढ़ाई स्टूडेंट्स के लिए तो होता ही है, साथ ही साथ जो लोग वैवाहिक जीवन में अगर आपके तनाव ज़्यादा है तो आज के दिन आपको दूध में हल्दी मिला करके देवी सरस्वती का अभिषेक भी करना चाहिए। देवी सरस्वती को आचमन कराएं, स्नान कराएं, माँ को फूल माला आदि से उनका श्रृंगार करें। जो भी आपने श्रृंगार की चीज़ें लाई है उनसे माँ का श्रृंगार करें। उनके सामने आप लिखने पढ़ने वाली पुस्तकें, कलम, कॉपी आदि रख जा रखना चाहिए। जो भी कलाकार हैं वो अपने वाद्य यंत्र आदि रख सकते हैं। इससे इस जिस जिनका प्रयोग आप पूरे साल करते हैं वो सभी चीज़ें रखें, इससे जीवन में सफलता प्राप्त होती है। गाय के घी का दीपक करिए, उसमें एक चुटकी हल्दी डाल दीजिए, सुगंधित धूप कीजिए। पीले कनेर के पुष्प मिले तो माँ को अर्पित कीजिए अपनी मनोकामना बोलते हुए। पीले चंदन से ही तिलक करना चाहिए और हल्दी चढ़ाइए। एक कटोरी में थोड़ी हल्दी, उसके बाद उपाय बताऊंगी क्या करना है।
एक, एक कटोरी में थोड़ी हल्दी, एक थोड़े शहद और एक मोर का पंख, ये अवश्य चढ़ानी चाहिए। अबीर गुलाल है आपके पास तो आज से ही होली उत्सव के ये शुरुआत मानी गई है, सभी जगह ठाकुर जी को चढ़ाए जाते हैं, तो थोड़ा सा अबीर गुलाल भी आपको अर्पित करना चाहिए। अब बाद में इस हल्दी का क्या करेंगे, माता सरस्वती पे चढ़ी हुई हल्दी से बच्चों के पुस्तक में आपको एम लिखना चाहिए। आप चाहें तो हल्दी ना रखना चाहें तो पीला चंदन या केसर भी उनके चरणों पर अर्पित करके उसको अपने पास रख लीजिए। जब कोई विशेष कार्य से जाते हैं तो उसका तिलक लगाकर आप जा सकते हैं, आपको सफलता अवश्य प्राप्त होगी। ध्यान रखें आज के दिन सरस्वती चालीसा, सरस्वती वंदना, गणेश जी का मंत्र ये ज़रूर बोलने चाहिए। पांच मंत्र मैं आप सभी को बताऊंगी। और जो लोग भी जो शहद चढ़ाएंगे बाद में वो शहद जो है उसको नित्य रूप से बच्चों को सेवन कराइए। जो बच्चे बोलते नहीं हैं उनको आज के दिन शहद में काली मिर्च कूट करके मिला दीजिए और उसको बच्चे को चटाना चाहिए। आज के दिन से चढ़ा के चालीस दिन चटाइए, देखिए बच्चे बोलना शुरू कर देंगे। मोर का पंख जो आप लोगों ने रखा है, मोर का पंख बच्चों के स्टडी टेबल के वहाँ चिपका सकते हैं। और बसंत पंचमी के दिन मैंने पहले भी बताया है, सिद्ध चिंतामणि कवच सिद्ध करवा करके, जो लोग भी सिद्ध चिंतामणि कवच सिद्धि करवा रहे हैं वो सभी जब इसे प्राप्त हो तो किसी गुरुवार के दिन इसे बच्चे को धारण कराना चाहिए। चिंतामणि कवच सिर्फ पढ़ाई लिखाई के लिए नहीं होता है, स्टडीज़, करियर, बच्चों में सुरक्षा कवच, साथ ही साथ जिनके भी जीवन में काल सर्प दोष हो, राहु दोष हो, उनको भी ये धारण करना चाहिए। इससे विद्या बुद्धि में तेज आता है, मनुष्य तेजस्वी होता है। जिनके पास भी है तो वो जहाँ सरस्वती माता को विराजमान करेंगे, अगर आपने पहले से पहना हुआ है, इसे धारण किया हुआ है, तो आज के दिन वो जो हल्दी की कटोरी आपने रखी थी उसमें इसको रख देना चाहिए। अब माँ का आवाहन करें, ध्यान रखें, एक कलम भी हो सके तो रख लीजिए। आज कलम की पूजा भी करनी चाहिए। कलम को लेकर उस पर हल्दी, चावल का टीका लगा करके बाद में उसी कलम से पेपर पर एम लिखना चाहिए। और आप चाहें तो एक से ज़्यादा कलम की भी पूजा कर सकते हैं, जो आप अपने घर में सभी लोग जो स्टूडेंट्स हैं, पाँच छः बच्चे हैं या पेरेंट्स वगैरह भी हैं, जो पेन टीचर्स हैं, वो आज के दिन माता सरस्वती को कलम चढ़ा कर इसे आप रख सकते हैं। जो लोग भी कंपटीशन में जाएंगे वो भी आज इस कलम के उपाय को अवश्य करें। सभी चीज़ों को माँ के पास स्थापित करने के बाद माँ का ध्यान करें। ओम सरस्वती मया दृष्ट्वा वीणा पुस्तक धारिणीम हंस वाहिनी समायुक्ता माँ विद्या देवी दान करो तुम्हें ओम। इस प्रकार से बोल के माँ का ध्यान करें। हे देवी, हे आओ माँ। और सरस्वती देवी का आवाहन करने वाले बीज मंत्र है ह्रीम और श्रीम। तो माँ का बीज मंत्र बोलेंगे ओम ह्रीम श्रीम सरस्वत्यै नमः या फिर ओम ऐंग सरस्वत्यै ऐंग नमः। देवी सरस्वती को प्रणाम है और सरस्वती के इस मंत्र से उनको प्रणाम करने से बुद्धि बढ़ती है, वाणी की शक्ति बढ़ती है। आप इसके अलावा भी सरस्वती गायत्री मंत्र का जप कर सकते हैं। ओम ऐंग वाग देव्यै विद्महे कामराजाय धीमहि तन्नो देवी प्रचोदयात्। पुराण में जो मंत्र बताए गए हैं, या देवी सर्वभूतेषु विद्या रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। जो भी मंत्र सिद्ध करना चाहते हैं, आज की रात स्फटिक की माला से, सिद्ध स्फटिक की माला से, वैसी स्फटिक की माला हो जो सवा लाख जप से पहले अभिमंत्रित की गई हो, इस स्फटिक की माला से आपको एक लाख जप करने चाहिए तो आपको ये मंत्र सिद्ध हो जाता है। और ये अगर आज आज के दिन आप ये नहीं कर पा रहे हैं तो किसी भी गुरुवार के दिन से आपको ये प्रारंभ करना चाहिए। या फिर वद वद वागवादिनी स्वाहा, वाग देवी मुझ पर वाणी की शक्ति को श्रेष्ठ करो। जो बच्चे ठीक से नहीं बोल पाते हैं, इस मंत्र का नियमित रूप से जप करेंगे तो उचित वाणी को प्राप्त करने में मदद मिलती है। भविष्य में उनके संचार कौशल में सुधार होता है। जो लोग भी हायर एजुकेशन के लिए अब्रॉड जाना चाहते, उपाय करना चाहते, परेशानी आ रही है, तो आपको आज के दिन ओम ऐम ह्रीं श्रीम क्लीम सरस्वत्यै नमः इस मंत्र का जप करके चिंतामणि कवच आपको सवा लाख जप सिद्धि से सिद्ध करके आपको धारण करना चाहिए। विद्या यंत्र, इसके साथ जो यंत्र रहेगा कवच में, वो डाल करके आपको धारण करना चाहिए। मैंने पांच मंत्र बताए हैं, कोई भी जप करे या कोई और भी उपाय कर सकते हैं, या फिर कोई कवच आप चिंतामणि कवच सवा लाख जप से सिद्ध करके या उन्नीस हजार मंत्रों से सिद्ध करके आप इसे धारण करें। कवच को नियमित रूप से उसके साथ जो यंत्र होता है उसके सामने बैठ करके आप ऐंग का जप करें। इससे पढ़ाई में एकाग्रता आएगी, वाणी बढ़ेगी, आपकी अच्छी होगी, याददाश्त में सुधार होगा। और ये जो आपको मैं बता दूं सरस्वती मंत्र के समर्पित पाठ है, आप बच्चों को ये जो मैंने मंत्र बताए हैं इनमें से कोई भी एक मंत्र ले लेते हैं तो ये आपको एग्जाम्स में भी अच्छा परफॉर्म करने की ताकत देते हैं। कोई भी कलाकार हो, कवि हो, लेखक हो, सार्वजनिक वक्ता हो, स्पीकर हो, वो भी इस इन मंत्रों की मदद से नई ऊंचाइयों तक पहुंच सकते हैं। तो एम का जप अवश्य करें। एम ओम एम सरस्वती एंग नमः, इस माला की कम से कम एक माला का जप आपको, यानी 108 मंत्रों का जप अवश्य करना चाहिए। जो लोग भी हवन करना चाहते हैं वो आज के दिन हवन कुंड में सभी सामग्री डाल लीजिए। कपूर और उपले की सहायता से अग्नि को प्रज्वलित कीजिए। हवन के लिए आम, चंदन, बेल, नीम, मुलेठी, पीपल, गूलर, पलाश, अश्वगंधा आदि का एक बर्तन सूखी, ये सब मिक्स करके एक बर्तन में मिक्स करके रख लीजिए। सूखी लकड़ी, तना, छाल, गाय के गोबर के उपले, जो भी हवन सामग्री है, लो लोबान, गूगल, चीनी, अक्षत, काला तिल, घी, जौ, सूखा नारियल, एक लाल कपड़ा, मौली या रक्षा सूत्र, कपूर, ये सभी मिला करके हवन सामग्री एक जगह कर लीजिए। और फिर सबसे पहले गणेश जी की आहुति दीजिए, फिर त्रिदेव ब्रह्मा विष्णु महेश की आहुति दीजिए, नौ ग्रह की आहुति आपको देनी चाहिए। और फिर ओम श्रीम सरस्वती नमः स्वाहा इस मंत्र का जप करते हुए कम से कम 108 बार माँ सरस्वती को नैवेद्य अर्पित करिए। फिर इसके बाद लास्ट में सूखा नारियल को बीच में से काट के उसमें थोड़ी हवन सामग्री भर के उसके अंदर आप उस उसको आप लाल कपड़े से या कलावे से लपेट करके हवन में रख दीजिए और पुनराहुति करने के बाद इस प्रकार से सरस्वती माँ की आरती उतार करके परिवार सहित आपको पूजन करना चाहिए। बसंत पंचमी के दिन आपको शिक्षा से संबंधित चीज़ों का भी गरीब बच्चों को दान अवश्य करना चाहिए, या फिर आप चाहें तो केला, दाल, गुरुवार का दिन है, पीले फूल, पीले वस्त्र, इन चीज़ों को आप बच्चों के हाथों से दान करवाइए, ये सर्वश्रेष्ठ होता है। आज के दिन पीले चावल अवश्य बनाइए। मेवे युक्त पीले मीठे चावल का भगवान के मंदिर में अपने इष्ट देवों को, सरस्वती माता को भोग लगाइए और प्रियजनों के साथ बैठ करके भोग को खाना चाहिए। आज के दिन सभी बड़े हैं, परिचित हैं, गुरु हैं, सभी के प्रति सम्मान अवश्य व्यक्त करें, अभिवादन करें। हो सके तो उन्हें कोई उपहार या फूल जरूर देना चाहिए, अपनी कृतज्ञता व्यक्त करनी चाहिए। बसंत पंचमी के दिन आप अपने बच्चे, जो छोटे बच्चे हैं, उनको हाथ पकड़ करके काले रंग की स्लेट पर कुछ ना कुछ अवश्य लिखवाना चाहिए। इस क्रिया को अक्ष आरंभ कहते हैं। इससे आपके बच्चे के जीवन की एक बेहतर शुरुआत होती है, उसके जीवन में सब कुछ अच्छा रहता है। हो सके तो अनार की कलम हो या सोने की सलाई को शहद में डुबोकर बच्चे के जीभ पर एम लिखना चाहिए। इससे आपका बच्चा बड़ा होकर एक अच्छा स्पीकर बनता है, लोगों, लोग उसकी बातों से प्रभावित होते हैं। जो लोग भी आज अपने बच्चों का अन्नप्राशन संस्कार करना चाहते हैं, उन्हें आज के दिन अवश्य करना चाहिए। आज के दिन संगीत की देवी का दिन भी कहा जाता है, यानी माता सरस्वती का दिन है, तो उन्हें प्रसन्न करने के लिए कोई छोटा सा वाद्य यंत्र भी आप लेकर के आ सकते हैं। आप चाहें तो संगीत में अगर अपना भाग्य आजमाना चाहते हैं तो आज के दिन से आपको शुरुआत करना चाहिए। आज के दिन मंद बुद्धि भी महाविद्वान हो सकता है, इसलिए प्रत्येक विद्यार्थी को आज के दिन Saraswati Puja अवश्य करनी चाहिए। अब जो लोग भी kamdev पूजन या पति पत्नी किसी का वश में करना चाहते हैं, उनके किसी और के पास चले गए पति पत्नी, आज के दिन 108 बार ओम नमो भगवते कामदेवाय यस्य यस्य दृश्यो भवामी यश यश मम मुखम पच्यति तत् मोहयतु स्वाहा, इस मंत्र को आपको 108 बार बोलना है। कैसे? हाथ में पीले पुष्प ले लीजिए और जिस व्यक्ति को आप बस में करना चाहते हैं या जिनका याद कर रहे हैं, जो आपसे दूर हो गए हैं, उनको आप वापस पाना चाहते हैं, तो इस 108 बार उनका ध्यान करके बाद में इन पुष्पों को आपको होली तक संभाल कर अपने पास रखना चाहिए। इसके बाद बहते जल में प्रवाहित कर देना है। इस उपाय को करने से किसी भी व्यक्ति को आप अपनी तरफ आकर्षित कर सकते हैं, तो आकर्षित हो जाता है। आपके दाम्पत्य संबंधों में प्यार बरकरार रखना चाहते हैं, तो बसंत पंचमी के दिन आपको भगवती रति और कामदेव की पूजा कर उन्हें पुष्प अर्पित करना चाहिए। अगर आपसे जीवन साथी आपका रूठ गया है तो आज एक सफ़ेद कोरे कागज़ पर सिंदूर से क्लिम लिख करके उसे मोड़ कर अपने जीवन साथी के कपड़ों की अलमारी में रख देना चाहिए। और जब आपका जीवन साथी मान जाए तो उस पर्ची को किसी बहते हुए जल में प्रवाहित कर देना चाहिए। बसंत पंचमी के दिन आपको पीले रंग के कपड़े पहनकर कामदेव जी के मंत्र की एक माला का 108 बार जप करना चाहिए। ओम कामदेवाय विद्महे पुष्प बाणाय धीमहि तन्नो अनंगः प्रचोदयात्। आप देखेंगे आपके वैवाहिक जीवन में नई उमंगों की बयार फिर से बहाल होगी। आप अगर किसी व्यक्ति को अपने प्यार के वश में करना चाहते हैं तो भी आज के दिन उस व्यक्ति का ध्यान करते हुए आपको 21 बार ओम नमः कामदेवाय सकल जन सर्वजनान मम दर्शने उत्कंठितम कुरु कुरु दक्ष इक्षु धर कुसुम बाणेन हन हन स्वाहा, इस तरह से आपको जप करना चाहिए। और अगर आप बहुत अच्छे पति या पत्नी की तलाश में हैं तो आज कामदेव जी को एकाक्षर मंत्र क्लिम बोलते हुए आपको दही से मिश्रित धान के लावे से हवन करना चाहिए। दोस्तों, छोटे छोटे उपाय, Saraswati Puja है, कामदेव दिवस है, साथ ही साथ सरस्वती जयंती है, तो आप सभी लोग छोटे छोटे उपाय ज़रूर करें। और स्पेशली जिनके घर में लिवर से रिलेटेड किसी को दोष है तो आज के दिन पीले चावल अवश्य बनाएं और देवी माँ को भोग लगा करके परिवार सहित आप सभी को खाना चाहिए। आज के लिए इतना ही दोस्तों। बहुत सारे छोटे छोटे रोचक से उपाय, बहुत इंटरेस्टिंग से मज़ेदार से भी उपाय मैंने बताए हैं, तो वो सभी कीजिए, सारे नहीं करने, कोई भी एक या एक से अधिक उपाय कीजिए और फिर देखिए आपके जीवन में कैसे बसंत की बहार आती है। और अपने फ्रेंड्स, फैमिली, मम्मी पापा, भाई बहन, बच्चे सभी लोगों से इसे शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि हमें नहीं पता कौन सा उपाय कब किसकी लाइफ बदल दे। Love you all friends, take care. जय माता दी, बम बम भोलेनाथ की।